अधिकांश जगत आज अज्ञान के गने अंदेरे में डूबा हुआ हमें दिखाई देता है। अज्ञान एक ऐसा रोग है जिसको पहचानने के लिए भी ज्ञान चाहिए। पर अकसर ऐसा होता है कि गुरु भगवन्त के संपर के अभाव से अज्ञानता की परंपरा चलती ही रहती है। और व्यक्ति कुछ चमतकार या आश्चरे के प्रभाव से ही शायद उसमें से निकल पाता है। अंदविश्वास में डूपते शावक शाविकाव को भी गुरु भगवन्त ही बचाते है। गोचरी के बिना ही वापस उपाश्वे में लोटाए। आज भी उतनी ही देखने को मिलती है। फिर हुआ ये कि दादा गुरुदेव के अनुयायों के घरों में से अंदविश्वास की वो सामगरी अपने आप उपाश्रे में आ गई। लोग जब अपने अपने घरों में क्रिया करने बैठे तो देखा कि सामगरी गायप थी। सब हैरान रह गये। सभी लोगों में भई पैदा हो गया। जब परिस्तिती का पता लगया गया तो भागे भागे लोग उपाश्रे में जहां दादा गुरुदेव अलरड़ी बिराजमान थे। सभी को अपने अपनी भूल का आभास हुआ। सभी ने अपनी भूल की क्षमा मांगी। दादा गुरुदेव मुस्करा दिये और सभी शावकों से कहा कि धर्म रोस के जीवन में अभ्यास का विशह है। मिध्यात्व क्रिया में उलज कर अपने दैनिक जीवन विहवार के उत्तर दायत्व को भुला देना धर्म नहीं है। वीत्राग परमात्मा की उपासना उनकी आग्या को छोड़कर अंद विश्वास में फसने से आत्म कल्यान नहीं होगा। हमारी साधना ऐसी नहीं होनी चाहिए। जहां धर्म के नीती नियम तूटते हैं वहाँ पर कुद्रत भी उसे सहह नहीं सकती और महापुरुशो का सहारा लेकर वापस उस नीती नियमों को अकंडित करने का प्रयास करती है। दूसरी चीज ये कि अंदविश्वास एक ऐसी चीज है जो अपने मानसिक संतुलन को बिखेर देती है और हमें परावलंबी बना देती है यानि किसी और पर निर्भर बना देती है हमें सतत ऐसा ही लगने लगता है कि ये नहीं करेंगे तो ये हो जाएगा वो नहीं करेंगे तो वो हो जाएगा आदी जबकि हमारे पुण्ने और भागय के आगे किसी की भी कुछ नहीं चलते और कुदरत के आगे तो बिल्कुल भी नहीं गुरु भगवन्त हमारे अंदर रही हुई ऐसे ही अंद मान्यताओं की अंदता को अंद विश्वास को दूर करने का कारे करते हैं और हमें रहा हुआ ये परावलंबिता का कच्रा दूर फैंग देते हैं इसलिए ही गुरु भगवन्तों की भूमी का हर व्यक्ति के जीवन में बहुत एहम होनी चाहिए इस छोटी सी गटना से हम शुद्ध देव, शुद्ध गुरु और शुद्ध धर्म पर शद्धा द्रड़ कर हमारी अंद शद्धाय दूर करें बस यही प्रार्थना जैन मीडिया पर ऐसे विडियोज आते रहेंगे देखने के लिए आपको जैन मीडिया यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना होगा आप हमें फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं परमात्मा के आगया विरुत कुछ भी कहा हो तुम इच्छामी दुकडम जै जिन्शासन जै महावीन